नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमरीश खारी, आप देख रहे हैं Doctor Khari। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथी दवाई hekla lava के बारे में। ये ट्राइचुरेशन फॉर्म यानी three X six X power में यूज़ की जाती है। डाइल्यूशन में इसे thirty C H two hundred C H में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इसके क्या फ़ायदे हैं, किन बीमारियों में, किन लक्षणों में इसे दिया जाता है, लेने का सही तरीका क्या होता है। जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। इस दवाई को यूज़ किया जाता है जाड़ दांतों से संबंधित रोगों में। अगर पेशेंट को दांतों में दर्द रहता हो, दांतों में कीड़े लगने की वजह से, दांतों में सड़न होने की वजह से यानी टूथ डिकेइंग की वजह से अगर पेशेंट को टूथ पेन देखने को मिलता हो, या फिर अगर पेशेंट का टूथ एक्सट्रैक्ट हुआ हो उसके कारण दर्द हो रहा हो, तो ये दवाई ऐसे केस में देने से काफ़ी राहत देती है दांतों के दर्द में, दाढ़ के दर्द में। इस दवाई को हम एब्सेस में भी दे सकते हैं, अल्सरेशन में भी दे सकते हैं। अगर पेशेंट को मवाद भरी हुई देखी जाती हो, जाड़ में पेशेंट को वहाँ पर दर्द देखने को मिलता हो, स्वेलिंग आई हुई हो जाड़ में और जाम में बहुत ज़्यादा दर्द देखने को मिलता हो, पेशेंट परेशान हो जाता है दर्द के कारण, इरिटेट रहता है और ये दर्द कभी भी हो सकता है दांतों में सड़न की वजह से, दांतों में कीड़े लगने की वजह से या फिर इन्फेक्शन होने की वजह से, तो ऐसे केस में ये दवाई बहुत असरदार रहती है। इसके अलावा इस दवाई को हम देते हैं दांतों में अगर सेंसिटिविटी देखने को मिलती हो जिसके कारण दर्द होता हो, या फिर पेशेंट को न्यूरैल्जिया यानी नसों में दर्द देखा जा रहा हो, फेशियल नर्व में अगर पेशेंट को पेन देखा जा रहा हो, तो ये दवाई देने से चेहरे के दर्द में राहत मिलती है, दांतों के दर्द में राहत मिलती है। पेशेंट को अगर जाड़ में दर्द हो तो उसमें भी काफ़ी राहत मिलती है। पेशेंट को अगर दांतों में पस फॉर्मेशन के कारण दर्द आ रहा हो, ब्लीडिंग कई बार देखी जा रही हो गम से, साथ में पेशेंट को सेंसिटिविटी हो, तो ऐसे केस में दांतों के ये दवाई देने से दर्द में काफ़ी राहत मिलती है और इन्फेक्शन को ठीक करने में ये दवाई मददगार रहती है। इसे हम दे सकते हैं अगर कोई जाड़ निकलवाता है, दांत निकलवाता है और उसके बाद नसों में दर्द देखा जा रहा हो तो ये दवाई काफ़ी इफ़ेक्टिव रहती है। यानी हम इसे दांतों के होने वाले रोगों में तो दे ही सकते हैं, लेकिन जब दांत का ट्रीटमेंट हुआ हो, जाड़ का ट्रीटमेंट हुआ हो, उसके बाद भी अगर पेशेंट को दर्द देखने को मिल रहा हो तो ये दवाई इसमें बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। इसके अलावा इस दवाई को हम हड्डियों से संबंधित रोगों में भी दे सकते हैं। ओस्टोफाइटिस में इसे हम दे सकते हैं। ओस्टोफाइटिस में क्या होता है कि पेशेंट की जो बोन होती है उसमें ओवरग्रोथ देखने को मिलती है। ये कंधे, गर्दन कहीं भी हो सकती है।
इसके कारण पेशेंट को असामान्य दर्द देखने को मिलता है। ऐसे केस में दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है, दर्द में राहत देती है। इस दवाई को हम बोन ट्यूमर में भी दे सकते हैं। इंजरी के कारण अगर पेशेंट को बोन ट्यूमर हो जाए, उसमें दर्द देखने को मिले, यानी अगर पेशेंट को लंबे टाइम बाद दर्द हो रहा हो इंजरी के, तो ये दवाई देने से काफ़ी राहत मिलती है, बोन ट्यूमर को ठीक करती है। दवाई को हम जॉइंट्स पेन में भी दे सकते हैं, ख़ासतौर पर लोअर लिम्स में अगर पेशेंट को पेन देखने को मिल रहा हो, नी में पेन हो पेशेंट को, तो ये दवाई देने से जॉइंट्स पेन में भी काफ़ी राहत मिलती है। ब्रेस्ट ट्यूमर में भी दे सकते हैं। महिलाओं में अगर स्तन में कैंसर देखने को मिलता हो तो ये दवाई उसमें भी असरदार है। इसके अलावा अगर पेशेंट का दूध कम आ रहा है तो उसको बढ़ाने में मदद करती है। तो दोस्तों, अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी है और आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी होम्योपैथी दवाई नहीं लेनी चाहिए। हो सकता है आपको कुछ और दवाइयों की भी ज़रूरत पड़े। जो ट्राइचुरेशन फॉर्म होती है उसको टैबलेट फॉर्म में दिया जाता है। कुछ गोलियां पेशेंट की कंडीशन देखकर दी जाती है, जैसे दो सौ दो से चार टैबलेट्स दिन में तीन से चार बार दी जाती हैं। डाइल्यूशन की ड्रॉप्स फॉर्म आती है तो कुछ बूंदें पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि कितनी दी जाएंगी। इसके लिए आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.